Hello friends, welcome back to my channel Madhuri Creation. तो आज के वीडियो में मैं ये jeans का यूज करने वाली हूँ जो कि ख़राब हो चुका है। तो आज हम इसी का यूज करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। jeans को यहाँ से कट कर लेना है, नीचे वाले हिस्से का हम लोग यूज करेंगे। इसको अच्छे से कट कर लेना है चारों साइड इसको। अब इसको इक्वल से कट कर लेंगे। रेक्टेंगुलर शेप का कपड़ा चाहिए। इसी नाप का इसको भी कट कर लेना है। दोनों पीसेज को सेम साइज का रख लेना है। ये देखिए दोनों पीस इक्वली कट गए हैं। तो अब स्टिच लगा लेते हैं। तो हमको ऊपर पहले इस तरीके से फोल्ड करके स्टिच लगा लेना है दोनों साइड में। देखिए दोनों पीस में स्टिच हो गया है। ये मैंने डोरी डालने के लिए बनाया है। तो फ्रंट वाले पीस में एक दूसरा कपड़ा लगा देते हैं ताकि और अच्छा दिखे। तो इस तरीके से कपड़े को नीचे साइड में लगा देना है। ये देखिए नीचे साइड मैंने सिलाई लगा लिया है। स्ट्रिप के लिए मैंने कपड़े को कट कर लिया है। इसको इस तरीके से दोनों साइड थोड़ा थोड़ा फोल्ड करना है और फिर इस तरीके से फोल्ड करके इसमें स्टिच लगा लेना है। तो हमको इतनी चौड़ी स्ट्रिप मिल जाएगी।
ये देखिए दो स्ट्रिप मैंने बना लिया है। अब इसको बैक वाले पीस में लगा देना है। ये जो ऊपर मैंने सिलाई लगाई है इसके एक इंच नीचे छोड़ करके दोनों को लगा देना है एक साथ। इस तरीके से इसके सेंटर में अटैच कर देना है दोनों स्ट्रिप्स को। ये देखिए यहाँ पास अटैच हो गया है। अब इसको नीचे इसी तरीके से अटैच कर लेना है। यहाँ दोनों साइड नीचे नीचे भी अटैच कर लेना है। देखिए दोनों साइड स्टिच लग गया है। फ्रंट वाला पीस इस तरीके से रख के तीनों साइड सिलाई लगा देना है। तो ये देखिए बैग बनकर रेडी हो गया है। ये बैक साइड है, मैं बैक पोर्शन में दिखा देती हूँ। इस तरीके से स्ट्रिप्स लगी हुई है टांगने के लिए और ये फ्रंट का है। तब इसमें डोरी डाल देते हैं। तो यहाँ हमको एक छोटा सा कट लगाना है डोरी डालने के लिए। ये देखिए मैंने डोरी बना लिया है। किसी भी कपड़े का आप डोरी बना लीजिए, उसको इसमें इंसर्ट कर दीजिए। ये देखिए इसमें डोरी डल गई है। इसमें आप छोटे छोटे सामान रख सकते हैं। ये छोटे बच्चों के लिए ट्यूशन जाने के लिए बहुत ही अच्छा बैग बनकर रेडी हो गया है। तो आप इसमें बुक डाल के बॉटल भी डाल सकते हैं और इसको इस तरीके से बंद किया जा सकता है और इसको आप हैंग कर सकते हैं इस तरीके से। तो देखिए पुराने jeans का यूज करके मैंने एक बैग बनाया है छोटे बच्चों के लिए। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करें। Thanks for watching.